मेरे YouTube चैनल में आप सबका स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम project work में आज ये प्रोजेक्ट नंबर फाइव है, अंक गणित के अंतर्गत कुछ प्रश्नों का संग्रह लेंगे जिसको कि हम project work के रूप में यहाँ पे देखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आते हैं अंक गणित के अंतर्गत हम जो project work लेंगे, हम लोगों का सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट होगा उसे लिख लेंगे। तो ऑब्जेक्ट में दिए गए प्रश्नों को हल कीजिए, हमारा ऑब्जेक्ट है यहाँ पर, और दो छोटे-छोटे प्रश्न दिए गए हैं, जैसे कि सिद्ध कीजिए tan seven degree, tan twenty three degree, tan sixty degree, tan sixty seven degree और टेन एटी थ्री डिग्री का गुणा करने पर हमको रिजल्ट क्या मिलना चाहिए, वर्गमूल तीन मिलना चाहिए। उसी प्रकार से इसी में दूसरा प्रश्न है, चौदह सेंटीमीटर व्यास वाले अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। अब इन दो प्रश्नों को हम लोग ऑब्जेक्ट के रूप में जो मिला है इसका हम प्रोजेक्ट फाइल तैयार करेंगे। तो देखते जाइए आगे हम लोग इसको कैसे करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लोग इसमें आवश्यक सामग्री को नोट कर लेंगे जो कि हमारा स्टेप में आता है। तो आवश्यक सामग्री सबसे पहले आवश्यक सामग्री के अंतर्गत सबसे पहले त्रिकोणमिति सारणी, पूरक कोण सारणी, इसका हमको याद होना चाहिए, हम कलेक्ट कर लेंगे इसको। और दूसरा कंपास बॉक्स एवं अन्य सहयोगी सामग्री, जैसा आप लोग जानते हैं, ऐसा हमको यहाँ पे आवश्यक सामग्री के रूप में लिखना पड़ता है। जैसे कि हम लोग अब क्रियाविधि स्टार्ट करते हैं, तो क्रियाविधि में स्टार्ट जब करेंगे हम दोनों प्रश्नों में से एक सबसे पहले त्रिकोणमिति का उपयोग करते हैं, जो पहला प्रश्न में के रूप में दिया हुआ है, उसी में हम लोग क्रियाविधि से प्रारंभ करते हैं। इस क्रियाविधि में सबसे पहले हम लोग सारणी को यहाँ पे बना लेंगे। तो इस प्रकार से पूरक कोण सारणी और त्रिकोणमिति सारणी को हम लोग कलेक्ट कर लेंगे यहाँ पर, क्योंकि ये सब चीज़ें हम लोगों को ऐसे तो याद होना चाहिए, परंतु ये project work है इसलिए इसको हमको दिखाना भी जरूरी है। अब आते हैं उपरोक्त माने इस सारणी के मदद से हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर सिद्ध करेंगे। क्या चीज़ सिद्ध करेंगे, देखिए यहाँ पे प्रश्न लिखा हुआ है tan seven degree, tan twenty three degree, tan sixty degree और tan sixty seven degree, tan eighty three degree, सबको गुणा करने पर वर्गमूल तीन आंसर आना चाहिए। तब हम लोग यहाँ पर सारणी के मदद से सबसे पहले हम लोग ये टेन सेवन डिग्री का पेयर ढूंढ लेंगे। तो टेन सेवन डिग्री का पेयर होगा टेन एटी थ्री डिग्री और टेन ट्वेंटी थ्री का पेयर होगा टेन सिक्सटी सेवन डिग्री।
ठीक है, अब ये पेयर क्यों होगा? क्योंकि हम लोग इसको पूरक कोण सारणी का उपयोग करना चाहेंगे। पूरक कोण सारणी यहाँ पर आप लोगों को दिखाया गया है, यहाँ पर देखिए ये आप पूरक कोण सारणी का उपयोग करेंगे यहाँ पर, जैसे sine ninety minus theta is equal to cos theta, tan ninety minus theta is equal to cot theta, इस तरह का उपयोग करना है। तो हमको यहाँ पर कौन से सारणी का उपयोग करना है अभी? Tan ninety minus theta is equal to cot theta का उपयोग करना है। ठीक है, तो चलिए यहाँ पर देखते हैं अब हम इसका उपयोग कैसे यहाँ पे कर पाते हैं, कैसे करना है ध्यान से देखिए। यहाँ पर ये टेन सेवन डिग्री हम लोग सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड को लेकर के चलते हैं, हमको जो दिया गया है उसका लेफ्ट हैंड साइड में टेन सेवन डिग्री और उसके बाद टेन ट्वेंटी थ्री डिग्री ये हो गया, और टेन सिक्सटी डिग्री। आप लोगों को याद होगा टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू कितना है, अगर नहीं है तो आप ऐसे सारणी के पास जा कर के आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए टेन सिक्सटी डिग्री का मान कितना है, यहाँ पर वर्गमूल तीन है। तो यहाँ पर हम लोग टेन सिक्सटी के जगह पे वर्गमूल तीन का मान भर देंगे यहाँ पर। तो ये देखिए टेन सेवन टेन ट्वेंटी थ्री, फिलहाल एक स्टेप टेन सिक्सटी ही लिखते हैं। नेक्स्ट स्टेप में हम मान भरना प्रारंभ कर देंगे और यहाँ पर टेन सिक्सटी सेवन को क्या लिखेंगे, देखिए टेन हम यहाँ पर पूरक सारणी का उपयोग करेंगे तो यहाँ पे सिक्सटी सेवन को नाइन्टी माइनस ट्वेंटी थ्री लिख सकते हैं, क्योंकि इसके वैल्यू में देखिए किसी प्रकार का चेंजेस नहीं आया। और इसी तरह से टेन एटी थ्री डिग्री को हम लिख सकते हैं नाइन्टी माइनस सेवन डिग्री। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग लेफ्ट हैंड साइड का थोड़ा सा परिवर्तन किए और आप लोग ऐसा कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए अब बहुत ही सरल है। अब यहाँ पे आप मान इसका रखते जाते हैं, टेन सेवन डिग्री को ऐसे ही लिखेंगे, टेन ट्वेंटी थ्री को भी ऐसे ही लिखेंगे। टेन सिक्सटी का वैल्यू अभी आप लोग देखे थे क्या था, यहाँ पे वर्गमूल तीन था, ये हो गया। यहाँ पर देखिए टेन नाइन्टी माइनस थीटा, यहाँ पे कौन सा फार्मूला यूज करेंगे, देखिए मैं बता रहा हूँ, टेन नाइन्टी माइनस थीटा बराबर कॉट थीटा। इस फार्मूला को हम लोग यहाँ पे यूज करेंगे जो कि सारणी से हम लोग देख चुके हैं। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये कॉट ट्वेंटी थ्री डिग्री हो जाएगा और ये हो जाएगा कॉट सेवन डिग्री हो जाएगा। आप लोग जान रहे हैं व्युत्क्रम सूत्र भी होता है हमारे ये साइन कॉस टेन का, तो यहाँ पर मैं व्युत्क्रम सूत्र के पूरे सारणी को नहीं, खाली एक ही ठोका बताता हूँ। जैसे कि हम लोग साइन थीटा का क्या हो जाता है, वन अपान कोसेक थीटा, इसी तरह से टेन थीटा का वन अपॉन कॉट थीटा और कॉट थीटा का वन अपॉन टेन थीटा। इस तरह से हम लोग यूज करेंगे इसको। तो आप देख रहे हैं इसको हम लोग कैसे यूज करते हैं, ध्यान से देखिए। यहाँ पे टेन सेवन डिग्री ऐसे ही लिख लेंगे, टेन ट्वेंटी थ्री को भी ऐसे ही लिख लेंगे, रूट थ्री को भी ऐसे ही लिख लेंगे। यहाँ पर देखिए चेंज करना है अब काट 23 डिग्री, तो काट थीटा का मान वन अपॉन टेन थीटा होता है, तो इसको टेन के रूप में हम लिखना चाहेंगे तो कितना हो जाएगा, one upon tan twenty three degree हो जाएगा। और काट सेवन डिग्री जो है ये भी one upon tan seven degree हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए बड़े आराम से अंश में यहाँ पर टेन सेवन डिग्री है, यहाँ पर हर में टेन सेवन डिग्री है, ये कैंसिल हो गया। टेन ट्वेंटी थ्री अंश में है, टेन ट्वेंटी थ्री हर में है, ये भी कैंसिल हो गया। बचता क्या है, वर्गमूल तीन, जो कि हमारे लिए राइट हैंड साइड को दिखाता है। इस तरह से हमारा ये प्रूफ हो जाता है। चौदह सेंटीमीटर व्यास वाले अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। तो मैं आपको ये अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल बताते समय कुछ आपको पुरानी सारी चीज़ों का याद दिला देता हूँ, चूँकि आप एक अच्छे क्लास में बैठे हुए हैं और आप जब क्लास में बैठे हुए हैं तो आपको सारे नॉलेज भी थोड़ा सा अच्छे से होना चाहिए। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले हम गोला की बात करेंगे। तो आप गोला, जैसे कि आप लोग बहुत सारी चीज़ों को देखते होंगे, फुटबॉल वगैरह देखते होंगे या अपने ग्लोब वगैरह का देखते होंगे, उपयोग करते होंगे अन्य सब्जेक्ट के पढ़ाई में। तो ये जो गोला फुटबॉल वगैरह होते हैं ये सब गोले में आते हैं और गोले कैसे होते हैं इसका अनुमान आप लगा सकते हैं। जैसे कि आप घर में हमेशा एक नींबू काटते हैं, तो नींबू काटते हैं तो किस तरह से दिखाई देता है, आप लोगों को बिल्कुल ऐसे ही चित्र की तरह दिखाई देता होगा। आप अन्य सारे गोल चीज़ों को भी काटते होंगे तो आपको उसी तरह से यहाँ पर महसूस करना है कि हम उन चीज़ों को अच्छे से जानते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, जैसे यहाँ पर ये कटा हुआ भाग देखिए, ये हमारा क्या है, ये अब अर्धगोला है। ठीक है, अर्धगोला है तो यहाँ पर क्या क्या हो सकता है वो मैं बताता हूँ आपको। इस अर्धगोले में देखिए, ये टॉप में ये पॉइंट मिलेगा हमको जो इसका हमारे लिए केंद्र का काम करेगा और ये हमारे लिए एक त्रिज्या के रूप में काम करेगा। ऐसा अगर यहाँ से हम इसको ले जाते हैं इस किनारे तक तो ये हमारा त्रिज्या हो गया। अब इसको अगर हम आगे बढ़ा दें तो ये हमारे लिए व्यास का काम करेगा। ठीक है, तो इस तरह से आकृति को हम हम एक क्या करते हैं, अनुमान लगाते हैं। यहाँ पर चूंकि हम थ्री डी के रूप में यहाँ पर दिखा नहीं सकते, इसको हम लोग क्या करेंगे, एक थ्री डी का महसूस करेंगे कि हम लोग इसमें क्या क्या होता है। जैसे ये देखिए, यहाँ से यहाँ तक का इसका भी त्रिज्या होगा ये। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग एक अर्ध गोले का कल्पना करते हैं, एक फुटबॉल को काटने से कैसे दिखेगा या तो फिर एक नींबू को, गोल नींबू को काटने से कैसे दिखाई देगा। ठीक है, तो इस पार्ट को मैं आप लोगों को और थोड़ा सा बता देता हूँ, उसके बाद इसको आगे हल करेंगे हम लोग। हमको सबसे पहले जो दिया है क्वेश्चन को, उस पर थोड़ा सा फोकस करते हैं हम लोग। हमको दिया क्या गया है देखिए, हम लोग लिख लेते हैं क्वेश्चन नंबर टू का सॉल्यूशन लेंगे, जिसमें हमको क्या दिया है, चौदह सेंटीमीटर व्यास दिया हुआ है, अर्धगोले का चौदह सेंटीमीटर व्यास दिया हुआ है और निकालना क्या है, संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। गोले के संपूर्ण पृष्ठ, संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल या पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है। ठीक है, अब ये फोर पाई स्क्वायर होता है, ये याद रखने के लिए मैं आपको एक इजी वे बताता हूँ, आगे देखते रहिए इसको। इसको सबसे पहले अर्धगोले में हम लोग परिणत कर लेते हैं। देखिए ध्यान से इसको, ये देखिए ये हमारा अर्धगोला हो गया। इसका टॉप कैसे दिखाई दे रहा है आप लोगों को बिल्कुल वृत्त की तरह दिखाई देता होगा। ये इसका टॉप जो है इस तरह से इसका टॉप है। इसका टॉप जो दिख रहा है, हम इस चीज़ को सोच सकते हैं कि ये एक वृत्त के समान है। और वृत्त का परिधि क्या होता है, टू पाई आर होता है, और इसका जो क्षेत्रफल होता है पाई आर स्क्वायर होता है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो टॉप वाला सेक्शन है, जिसको कि मैं यहाँ पर देखिए दर्शा रहा हूँ अभी, ये इसका केंद्र हो गया, ये इसका केंद्र हो गया, और केंद्र से मैं तीन चार त्रिज्याओं को लेकर के चल रहा हूँ। देखिए ये इसकी त्रिज्या हो गई है, हम चाहें तो यहाँ से इसकी भी त्रिज्या ये भी हो जाएगी। इस तरह से आपको सिर्फ शो करने के लिए मैं ये बता रहा हूँ कि इसकी त्रिज्याएं हैं, इतनी खींचने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इसकी त्रिज्या हो गई। तो ये जो वृत्ताकार टॉप दिख रहा है हम लोगों को, इसका ऊपर वाला भाग, ये वृत्ताकार भाग जो है यह हमारे लिए क्या काम करता है, ये पाई आर स्क्वायर के लिए ये कार्य करेगा वृत्त के लिए। ठीक है, और जैसे कि आप लोग जान रहे हैं कि फोर पाई आर स्क्वायर हमारे पूरे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है। अब चूंकि यहाँ पर देख रहे हैं ये वाला पार्ट गोले का आधा कटा हुआ भाग है, आप लोग भी जान रहे हैं, यहाँ पर काट के भी दिखाया गया था। तो इसका क्या हो जाएगा, टू पाई आर स्क्वायर हो जाएगा इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल। परंतु हमको क्या निकालना है, देखिए यहाँ पे अर्ध गोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। तो संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल में क्या हो जाएगा, सिर्फ पृष्ठीय क्षेत्रफल में यदि हम ऊपर टॉप के वृत्त का क्षेत्रफल को जोड़ दें तब क्या हो जाता है, ये अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल। आप लोगों को इससे अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए यहाँ पे टू पाई आर स्क्वायर है एक ठो और एक ठो पाई आर स्क्वायर है, तो क्या करेंगे इसको two pi r square plus pi r square, यानी कि वृत्त का क्षेत्रफल और अर्धगोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल मिला देंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। और इस तरह से ये हमारे अर्धगोले के संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल जो होगा वह थ्री पाई आर स्क्वायर होगा। ये जैसे यहाँ से यहाँ तक की दूरी दिया हुआ है व्यास, ये हमारा व्यास होता है टोटल कितना दिया है, चौदह सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो हमारा त्रिज्या क्या हो जाएगा, बड़े ध्यान से देखिए, हम लोग यहाँ से यहाँ तक की दूरी को क्या बोल रहे हैं, यहाँ पर त्रिज्या बोल रहे हैं। तो ये त्रिज्या जो है कितना हो जाएगा, उसका आधा है ये, ये त्रिज्या बराबर सात सेंटीमीटर हो जाएगा। आप लोग जैसे कि जानते हैं यहाँ पर व्यास बराबर टू इंटू आर होता है और व्यास का मान हमको मालूम है चौदह सेंटीमीटर, और यहाँ पे टू इंटू are हुआ, इसलिए आर बराबर चौदह बटे दो हो जाएगा, बराबर सात सेंटीमीटर हो जाएगा। इस तरह से हम लोग इसको निकाल सकते हैं। तो इतना वर्णन आप एक पेज में डाल देंगे, ठीक है। जिस समय बनाएंगे प्रश्न और उसका हल शुरू करेंगे तो इन सारे चित्रों को भी बनाने का कोशिश कीजिएगा, आप लोगों से अवश्य बनेगा क्योंकि बहुत ही सामान्य चित्र हैं। और इस तरह से चित्र के आसपास ही जैसा इसमें समझाया गया है, आप लोग भी ऐसा चित्र के आसपास बनाने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। तो अब आते हैं हम लोग थोड़ा सा जो बचा हुआ है हल करने की प्रक्रिया। तो इसको हल करने की प्रक्रिया का सेकंड स्टेप आता है। देखिए बड़े ध्यान से यहाँ पर हम लोग को जो दिया हुआ है वहीं से स्टार्ट करके आगे ख़त्म करते हैं। देखिए अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल थ्री पाई आर स्क्वायर, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री पाई आर स्क्वायर, तो थ्री पाई आर स्क्वायर लेकर के हम इसको क्या करेंगे, हल करेंगे। बड़े ध्यान से देखिए यहाँ पर बराबर थ्री का थ्री लिख दिए, पाई का मान रख दिए बाईस बटे सात और त्रिज्या आर बराबर कितना मिला है यहाँ पर देखिए सात सेंटीमीटर मिला है, तो इसको हम सात बटे एक भी लिख सकते हैं और कितनी बार लिखना है, दो बार लिखना है क्योंकि आर का घात दो है। तो इस तरह से आप एक सात को तो काट ही लेंगे अंश हर में होने की वजह से और इसको गुणा कर लेते हैं, बाईस या छियासठ होता है, इसको सात से गुणा कर देंगे। यहाँ पर देखिए ध्यान से, हम यहाँ पर सारे चीज़ों को लिखते नहीं हैं, है ना, आप चाहें तो लिख सकते हैं। सात सेंटीमीटर है, ये भी सात सेंटीमीटर है, ये ठीक है, तो ये सेंटीमीटर जो है यहाँ से गुणा हो रहा है दोनों, इस बात को ध्यान में रखना है। तो ये क्या हो जाएगा, वर्ग सेंटीमीटर। तो क्षेत्रफल का जो इकाई भी होता है वर्ग में होता है, आप लोग जान रहे हैं, तो इसको गुणा कर सकते हैं। देखिए सात छक्के बयालीस का दो हासिल पाई चार, सात छक्के बयालीस और चार छियालीस, इस तरह से चार सौ बासठ वर्ग सेंटीमीटर हमारे संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल होगा। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर सारी चीज़ें क्लियर हो गई, आप अच्छे से जान सकते हैं इस चीज़ को करने से। अब आता है यहाँ पर हम लोग जो परिणाम लिखते थे अलग से, लिखने की ज़रूरत नहीं है, और आप चाहें तो लिख सकते हैं परिणाम में। परिणाम में क्या लिखेंगे आप, पहला का पहला परिणाम लिख सकते हैं और दूसरा का दूसरा परिणाम लिख सकते हैं। दूसरे का परिणाम तो ऐसी है कि आपको इसको पहले के परिणाम में तो पहले का प्रश्न को पूरा लिखना पड़ेगा, दूसरे के परिणाम में आप लिख सकते हैं। देखिए यहाँ से यहाँ तक का पृष्ठीय क्षेत्रफल, अर्धगोले का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर कितना मिला हमको, चार सौ बासठ वर्ग सेंटीमीटर प्राप्त हुआ। यहाँ तक तो ठीक है, परंतु आगे देखिए सबसे बड़ी बात होता है यहाँ पर हम लोगों को सावधानी लिखने का। हमेशा आप सारे project work में सावधानी अवश्य लिखिए, क्योंकि सावधानी जो है project work में बहुत ही ज़रूरी है। सामान्य गणित बनाना अलग होता है और project work करते समय जो गणित बनाते हैं उसमें हम लोगों को सावधानी बहुत लिखना ही पड़ता है, ठीक है। तो सावधानी में आप जितना ठो चाहें लिख सकते हैं, जैसे कंपास बॉक्स यूज करते हैं तो आप उन सारे चीज़ों को लिख सकते हैं जो मैं पहले बताया हूँ। कुछ नया चीज़ें भी लिख सकते हैं, जैसे कि सूत्र का सही जगह उपयोग करना, सूत्र का सही जगह उपयोग करना। उसके बाद सारणी अच्छे से याद होना चाहिए, उसके बाद आप चाहें तो अन्य कई प्रकार के और सावधानी आपके मन में आते होंगे तो उन सारे चीज़ों को आप लिख करके एक बढ़िया से प्रोजेक्ट ये बना सकते हैं। प्रोजेक्ट कार्य को आप अच्छे से कर लिए होंगे और करने के बाद आप बढ़िया से कॉपी में बना लीजिए। और हाँ, साथ ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल में पहली बार हैं तो आप मेरे पिछले सारे वीडियो को देखिए ताकि आपको प्रोजेक्ट वन टू थ्री फोर अच्छे से समझ में आए और आप बना लें। और आप पहली बार बने हुए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको समय पर पूरा वीडियो मिलता रहे। और आपको अगर ये चैनल अच्छा लगा, मतलब आप जो पढ़ रहे हैं अच्छे लगे, तो आप ज़रूर इसको शेयर कीजिए और लाइक भी कीजिए। और इस तरह से आप पूरे वीडियो को बड़े ध्यान से देखें, इसलिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।